हेलो दोस्तों, आज मैंने नेटफ्लिक्स पर एलीट का सीजन फाइव देखकर कंप्लीट किया। हालांकि हॉस्टल डेज सीजन थ्री के बाद के मेरे प्लान्स कुछ और थे, बट जब मुझे पता चला कि 1899 शो आज 17 नवंबर को नेटफ्लिक्स पर रिलीज होने वाला है और कल 18 नवंबर को एलीट का सीजन सिक्स आ रहा है, तो मुझे ये शो कल की शाम से ही देखना स्टार्ट करना पड़ा और रात करीब एक बजे मैंने इसे देखकर कंप्लीट किया। और मैं आपको पहले ही बता दूं कि सीजन फाइव के एंड में कुछ अच्छी चीजें होती हैं। लास्ट एपिसोड के आखिर के पंद्रह बीस मिनट मुझे बहुत ज्यादा इंटेंस, एक्साइटिंग और एंगेजिंग लगे और सिर्फ यही वो पल था जब मैं इस शो में पूरी तरह से इन्वेस्ट हो पाया। और इसका एंड देखकर तो मुझे वाइब्स आ रही हैं कि अगला सीजन काफी ज्यादा अच्छा होने वाला है, ऐसा मुझे लगता है। बट एलीट की अगर पुरानी हिस्ट्री को खोलकर देखें तो ऐसा होने के चांसेस काफी कम हैं। सो इस सीजन का एंड काफी ज्यादा अच्छा था, लेकिन उसके अलावा इस शो में बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं, बहुत सारे इश्यूज हैं। जैसा कि एलीट में हमेशा से होता आया है कि मेकर्स हमेशा सस्पेंस को बनाने के लिए शो के आखिर में हुई किसी घटना को सबसे पहले दिखाते हैं, जिससे कि ऑडियंस एक्साइट हो सके। तो इसके स्टार्ट में भी कुछ वही हुआ, बट यहाँ हमें पता नहीं चलता कि किसके साथ क्या हुआ है। उसके बाद एज यूजुअल शो पास्ट में जाता है और उसके बाद डिटेल में सारी चीजों को दिखाता है और फिर बहुत ज्यादा स्लोली स्लोली और ड्रैग होते हुए घिसटते हुए किसी तरह से फाइनल एपिसोड तक पहुंचता है और तब हमें सारी चीजें क्लियर हो पाती हैं कि अब किसकी किस्मत फूट गई। हालांकि पिछले एपिसोड्स के स्टार्ट और एंड में हमें पुलिस इन्वेस्टिगेशन देखने को मिलती है, जहां वो ऑफकोर्स एक किलर की तलाश में होते हैं। तो यहाँ पर स्टार्ट और एंड प्रेजेंट में चलता है जब वो एक्सीडेंट हो चुका होता है और एपिसोड का मिडिल पार्ट चलता है पास्ट में, जब चीजें धीरे धीरे अब के प्रेजेंट की ओर बढ़ रही होती हैं। लेकिन स्टार्ट से ही यही शो बहुत ज्यादा स्लो है, बहुत ज्यादा बोरिंग है और बहुत ज्यादा लेंदी भी फील होता है। पहले चार एपिसोड्स तक यहाँ कुछ भी नहीं होता, I mean story wise कुछ भी इंटरेस्टिंग और एंगेजिंग नहीं होता। हालांकि वहाँ पर इस दौरान बकवास ड्रामा चलता रहता है जो हमें बोरियत के अलावा कुछ भी ऑफर नहीं कर पाता। बट फोर्थ एपिसोड से चीजें इंटरेस्टिंग होना शुरू हुई जब पिछले सीजन फोर में उनके द्वारा किए गए पाप उनके सामने आकर खड़े हो गए। उसके बाद फिर वही सब इन्वेस्टिगेशन, जांच पड़ताल, उसके संपर्क किस किस से थे, उसके लिंक्स, यही सब चीजें चलती रहती हैं। लेकिन फोर्थ एपिसोड का एक साइड ये था, लेकिन दूसरे साइड पर एक पार्टी कह सकते हैं वो चल रही थी। वैसे तो वो ऑक्शन चल रहा था, लेकिन दूसरी तरफ जब ये चीजें चल रही होती हैं, I mean जो पुलिस केस टाइप, तभी उस वक्त उस ऑक्शन के दौरान मैफिया के साथ उस मोबाइल को लेकर कुछ ऐसा होता है जो हमारा ध्यान अपनी ओर खींचता है। और फिर इसी फोर्थ एपिसोड का जो सबसे लास्ट वाला सीन था वो इस शो का सबसे बड़ा सरप्राइजिंग और शॉकिंग ट्विस्ट था। और यार यहाँ इस ट्विस्ट को स्टार्ट से लेकर एंड तक जिस तरह से प्रेजेंट किया गया है वो चीज आपको भी बहुत ज्यादा पसंद आएगी। I mean यहाँ पर दो वारदातें होती हैं, लेकिन उसे कुछ इस तरह से प्रेजेंट किया गया है जो लगता है कि जैसे ये सब एक ही घटना थी। तो इसकी ये सेटिंग, इसका ये प्रेजेंटेशन मुझे काफी पसंद आया। बट स्टोरी टेलिंग इस शो की बहुत ज्यादा घटिया है, बकवास है। आधे से बहुत ज्यादा टाइम तक ये शो पूरी तरह से स्लो ड्रैग और बकवास ही था। और यहाँ पर बहुत सारे ऐसे भी सीन्स थे जो बेफिजूल थे, जिन्हें अगर कट भी कर दिया जाता तो उससे कोई फर्क न पड़ता। और फोर्थ एपिसोड के बाद जब चीजें मुझे लगी कि इंटरेस्टिंग और एक्साइटिंग होगी, बट ऐसा नहीं होता, ये फिर से स्लो और ड्रैग होने लग जाता है। जैसा कि मैंने कहा कि यहाँ पर बहुत सारे लंबे लंबे बेफिजूल सीन्स को कट किया जा सकता था और इस शो में मैं सिर्फ वहीं पर ही इन्वेस्ट हो पाता था जब चीजें कुछ इंटरेस्टिंग होती थी, और ऑलमोस्ट पूरे टाइम तक मैं इस शो से पूरी तरह से डिस्ट्रैक्टेड और डिस्कनेक्टेड ही था। मैं इस शो में पूरी तरह से इन्वेस्ट ही नहीं हो पाया। यहाँ पर कुछ गिने चुने सीन्स ही थे जब मैं इससे रिलेट कर पाता था, और इन कुछ सीन्स के अलावा और इसके एंड को छोड़कर ये मुझे कहीं पर भी इंगेजिंग, एक्साइटिंग और इंटेंस जैसा फील नहीं हुआ जब मुझे इसे आगे भी कंटिन्यू करने का मन किया हो। यहाँ पर ऐसा ज्यादा कुछ नहीं था। हालांकि इसके एंड के बाद मैं सिक्स्थ सीजन के लिए काफी ज्यादा एक्साइटेड हूँ, बट इसके अलावा ये शो मुझे कहीं पर भी हुक एंड बुक नहीं कर पाया। यहाँ पर वो वाला फील, वो वाली बात और वो वाला मजा नहीं था जो पहले सीजन से लेकर तीसरे सीजन तक था। यहाँ तक कि सेकंड एपिसोड में ही मैंने इसे देखना छोड़ दिया होता, क्योंकि यहाँ पर मुझे कुछ भी अच्छा होता हुआ मालूम नहीं पड़ा, बट फिर भी मैं इसके साथ जबरदस्ती चिपका रहा। और जैसा कि मैंने कहा, इसके एपिसोड्स की लेंथ बहुत ज्यादा फील होती है। जब मैं उम्मीद कर रहा था कि किसी पर्टिकुलर एपिसोड को देखते हुए मुझे 25-30 मिनट हो गए होंगे, और जब मैं स्क्रीन पर टैप करके देखता था तो सिर्फ 10-12 मिनट ही होते थे। तो ये शो कुछ इस कदर से स्लो है और ये अपने प्लॉट से बहुत ज्यादा और बहुत देर तक मुझे भटकता हुआ फील हुआ। बीच बीच में यहाँ पर कुछ ऐसे भी मोमेंट्स थे जब मुझे वो वाली वाइब्स आ रही थी कि मैं एलीट नहीं कुछ और देख रहा हूँ। और इसका स्क्रीन प्ले बहुत ज्यादा कमजोर है, और अगर मैं ये कहूँ कि स्क्रीन प्ले काफी हद तक खराब है तो शायद ये पूरी तरह से गलत नहीं होगा। यहाँ पर मुझे सिर्फ फोर्थ एपिसोड और लास्ट एपिसोड के एंड में ही चीजें इम्पैक्टफुल और इफेक्टिव होती हुई फील हुई। उसके अलावा इस पूरे शो में ही हमें कुछ भी ज्यादा बड़ा और ज्यादा अच्छा देखने को नहीं मिलता, और ना ही यहाँ पर इन दोनों सीन्स के अलावा कोई ज्यादा बड़े ट्विस्ट टर्न है। तो ये शो आपको आगे देखने के लिए मजबूर कर पाए, उत्साहित कर पाए, ऐसा तो यहाँ पर मुझे कुछ भी नजर नहीं आया। हालांकि यहाँ पर डिसेंट मसाला है, I mean मसाला क्या, वही सेम चीजें होमो, लेस्बो और गे ही यहाँ पर चलता रहता है। हर कोई कहीं ना कहीं किसी के साथ लगा हुआ है, और ना ही इस बार इस शो में मुझे ज्यादा पोटेंशियल नजर आया। ट्रीटमेंट तो ऑफकोर्स इसे दिया ही नहीं गया। हालांकि स्टोरी लाइन इस बार मुझे कुछ पसंद आई, बट स्टोरी टेलिंग यहाँ पर बहुत ज्यादा खराब है और प्लॉट के बारे में बात करने की यहाँ पर जरूरत नहीं है। चीजें कुछ कुछ पहले के जैसी ही रिपीट होती हैं, बट जैसा कि मैंने कहा यहाँ पर फोर्थ सीजन के कुछ पाप उनके सामने आ जाते हैं और भी कुछ चीजें यहाँ पर चलती रहती हैं, बट अनफॉर्चुनेटली मैं इससे ज्यादा तो आपको नहीं बता सकता। एंड एक्टर्स, तो यहाँ पर इस बार हमें बहुत सारे नए चेहरे देखने को मिलते हैं, बट यहाँ पर किसी को भी ज्यादा अच्छे से डेवलप नहीं किया गया जिससे कि मैं कैरेक्टर्स में डीपली जा सकूं। और पुराने ऑलमोस्ट सारे कैरेक्टर्स इवन गुजमान को भी यहाँ से हटा दिया गया है। तो ये वो दो वजहें थी जिसकी वजह से मुझे इस शो में ज्यादा इंटरेस्ट नहीं आ रहा था। बाकी एक्टर्स की परफॉर्मेंस यहाँ पर काफी अच्छी है, कुछ की डिसेंट है, बट मुझे सभी काफी पसंद आए। तो दोस्तों यहाँ पर इस तरह की चीजें होती हैं।
मेरी मजबूरी थी इसे देखना तो मैंने बिंज वॉच कर लिया, बट मुझे कहीं पर भी मजा नहीं आया और ना ही मैं इसे एंजॉय कर पाया। लेकिन सीजन फोर के कंपैरिजन में मुझे ये कुछ बेहतर लगा। हालांकि इससे ज्यादा मैं इसके बारे में और भी काफी कुछ बोल सकता हूँ, बट review ऑलरेडी ही काफी लंबा हो चुका है। So 2.5 stars, that's my rating for season 5 of Elite. मैं चाहता हूँ कि आप इस वीडियो पर रिएक्ट अवश्य करें, फिर चाहे आप लाइक करें या dislike, it's up to you. बाकी अगर आप लोगों ने ये सीजन 5 देखा है एलीट का तो मुझे नीचे लिख कर बताना कि आप लोगों का इस पर क्या टेक है। And of course like share and subscribe करना चैनल को, वीडियो को। चलिए it's the moment for me to say tata.